Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे youtube channel jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथमेटिक्स का Lecture video लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हमारे नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए मैथ सब्जेक्ट का जो पार्ट टू होता है दोस्तों, जिसको बोलते हैं हम लोग क्या बोलते हैं, ज्योमेट्री। तो आज हम लेकर आ गए हैं उसके लिए पहला चैप्टर जो हमारा काफी दिनों से चल रहा था ऑलरेडी, जिसका नाम है बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ ज्योमेट्री। तो आज हमारा Lecture नंबर 9 हम आपके लिए लेकर आए हैं। एंड बेसिकली यहाँ पे जो न्यू स्टूडेंट है उनको ये लग रहा होगा कि सर ऐसे बीच में अचानक से ये वीडियोस कहाँ से आ रहे हैं। तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि एग्जैक्टली क्या हुआ कि ये जो वीडियोस थे ये सब बहुत पहले रिकॉर्ड हो चुके थे। अगर आप देखोगे तो तब हमारा छोटा सा बोर्ड हुआ करता था, ठीक है। लेकिन due to some issues, technical issues बोल ले, कुछ ग्लिच बोल लो या फिर कुछ ऐसा प्रॉब्लम था, दैट्स वाई वीडियोस वहां से हट गए थे। कुछ कुछ वीडियोस, ऐसा नहीं बोलूंगा, यानी 99.9% वीडियोस तो है ऑलरेडी, लेकिन कुछ कुछ वीडियोस कुछ चैप्टर के ना एक एक लेक्चर्स गायब हो गए हैं, डिलीटेड है या फिर कुछ प्रॉब्लम हो गया तो नहीं मिल रहे लोगों। तो बहुत सारे लोग मुझे कमेंट्स भी कर रहे थे कि सर कुछ वीडियोस नहीं मिल रहे हैं तो आप प्लीज़ डाल दीजिए। तो हमने क्या सोचा है कि अभी फिलहाल में आप लोग को जो भी वीडियोस डिलीट हो चुके हैं वो वीडियोस हम दोबारा से बनाएंगे ताकि आप लोग का जो मिसिंग था वो चीज़ पूरा हो जाए एंड बाद में जो चीज़ कंटिन्यू है वो आपको मिलती रहेगी। तो कोई परेशानी और कोई चिंता की बात नहीं है, मैं हूं तो आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। सब कॉन्टेंट्स हम लोग प्रॉपर तरीके से आपको प्रोवाइड करते रहेंगे। और साथ ही में आप हमारे प्लेलिस्ट को कंटिन्यूअसली चेक करते रहना, वहां पे आपके लिए हर स्टैंडर्ड के हिसाब से, हर सब्जेक्ट के हिसाब से वीडियोस अवेलेबल है। और अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हो तो जैसा मैं हमेशा बोलता हूं दोस्तों, इसके अलावा हमारे दो और चैनल है। एक का नाम है दोस्तों जे आर टॉक्स। इस पर हम क्या प्रोवाइड करते हैं ये मैं क्यों बताता हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बताना, क्योंकि बहुत सारे लोगों को पता नहीं है, इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यार जे आर टॉक्स ऐसा प्लेटफॉर्म है, ऐसा हमने चैनल क्रिएट किया है जिसमें हम आपके लिए करियर गाइडेंस के वीडियोस डालते हैं, क्योंकि यार बहुत ऐसे कम लोग हैं स्टूडेंट्स में खास करके, उनको पता नहीं होता यार कि यार आपको टेंथ के बाद क्या करना चाहिए। बहुत सारे लोग गलत डिसीजन ले लेते हैं, करना कुछ होता है कर कुछ लेते हैं, बाद में पछतावा होता है कि काश मैंने साइंस लिया होता, आर्ट्स लिया होता, काश मैं आई ए एस ऑफिसर बनता, I P S officer बनता। तो ऐसे बहुत सारी जो चीज़ें होती है ना वो यहाँ पे आपको क्लियर मिल जाएगी। तो प्लीज़ जाइए चैनल पर विजिट कीजिए, बहुत सारे वीडियोस ऑलरेडी अपलोडेड है, जाके चैनल को Subscribe कर देना अगर आपने नहीं किया होगा तो। और साथ में मोटिवेशन वीडियोज़ भी हम यहाँ पर डालते हैं। और अगर आप लाइक मुझे पर्सनली फॉलो करना चाहते हो कि यार हम डेली लाइफ में क्या करते हैं, तो हमने इसके लिए भी ना एक छोटा सा चैनल की शुरुआत की है दोस्तों, जिसका नाम है दोस्तों जे आर व्लॉग्स। आपका अपना जे आर, ठीक है, जे आर फैमिली जो है हमारा, उसका ही नाम होता है J R tutorials, J R talks, J R vlogs, ठीक है। तो एक हमारा ये छोटा सा व्लॉगिंग चैनल अभी अभी हमने शुरुआत की है। इसमें हम लोग कुछ डेली रिलेटेड एक्टिविटीज़ जो हम करते हैं, कहीं पे बाहर जाते हैं, घूमने के लिए जाते हैं या फिर कुछ भी परफॉर्म करते हैं, तो ये हम वहाँ पे प्रोवाइड करते हैं। तो प्लीज़ चेकआउट कर लेना अच्छे से, और आपको पसंद अगर आता है दिल से, अगर आप मुझे मानते हो दोस्तों, तो प्लीज़ ये चैनल को Subscribe कर देना, ठीक है। बस इतना ही बोलना चाहूँगा। सॉरी मैंने आपका थोड़ा सा टाइम ले लिया एक मिनट का, लेकिन कोई बात नहीं, आपके लिए अभी रेगुलर वीडियोस हम डालेंगे, कोई टेंशन नहीं है। वैसे तो आ ही रहे हमारे वीडियोस, तो आपको कोई परेशानी नहीं होगी।
ओके, तो आ, ये तो बातें होती रहेगी, आगे भी होती रहेगी, ठीक है। लेकिन आ, आज जो हमारा Lecture पढ़ना है, Lecture नंबर 9, छोटा सा Lecture होगा दोस्तों आज का, इसके लिए मैंने थोड़ा सा टाइम ले लिया स्टार्टिंग में ये सब चीज़ें बताने के लिए। छोटा सा Lecture है और इसमें आपको बेसिकली क्या जानना है, आपने इसके पहले तक जो भी चीज़ पढ़ा 100% आपको क्लियर हो गया होगा, लेकिन आज के Lecture में छोटा सा थियोरेटिकल पॉइंट है वो कवर कराना है। और आज का जो वीडियो है इसमें जो थियोरेटिकल पॉइंट पढ़ना है उसका हेडिंग जो है उसका मैं डाल देता हूं सबसे पहले कि क्या पढ़ना है। तो हेडिंग का नाम है दोस्तों कंडीशनल स्टेटमेंट। मैं पहले लिख देता हूं यहां पे heading conditional, conditional statement and conditional statement and converse, converse statement, converse statement. ये दो टाइप के क्या है स्टेटमेंट होते हैं, एक होता है कंडीशनल स्टेटमेंट, एक होता है कन्वर्स स्टेटमेंट। अब ये होता क्या है सबसे पहले इसको मैं समझाऊंगा आप लोगों को कि कंडीशनल स्टेटमेंट को क्या बोलते हैं, कन्वर्स स्टेटमेंट को क्या बोलते हैं, और साथ ही मैं ये आपको ये बताऊंगा कि जो बाकी चीजें हैं कि अगर कोई कंडीशन दिया हो तो उसको हम लोग रेसिप्रोकेट कैसे कर सकते हैं, कन्वर्स में कैसे ला सकते हैं, विद एग्जांपल आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो बस आज छोटा सा Lecture होगा जिसमें दो इंपॉर्टेंट कंडीशन और दो इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट के बारे में बात करेंगे, एंड बाकी फिर आपको कंटिन्यूस Lecture मिलते रहेंगे Lecture नंबर 10 से। ओके, क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा यहां तक। तो सबसे पहला मैं यहाँ पे कंडीशन जो लूंगा, ठीक है ना, दो कंडीशन दो स्टेटमेंट हम लोग को पढ़ना है। तो सबसे पहला अगर मैं कंडीशनल स्टेटमेंट की बात करूं, यहाँ पे मैं हेडिंग डालूंगा दैट इज कंडीशनल स्टेटमेंट, ठीक है। कंडीशनल स्टेटमेंट की अगर मैं बात करूं तो लेट्स सपोज कि हमें एक कंडीशनल स्टेटमेंट दिया हुआ है। क्या स्टेटमेंट दिया है यहां पे मैं लिख के भी दिखाऊंगा, लेकिन पहले रीड कर देता हूं कि if a quadrilateral is rhombus then its diagonals are perpendicular bisector of each other. देखो कितना बढ़िया और कितना बेहतरीन लाइन है ये। देखो ये समझ लोगे ना आज ये थियोरेटिकल चीज क्यों पढ़ा रहा हूं, अगर आपने ये चीज समझ लिया तो आधा से ज्यादा कंसेप्चुअल नॉलेज Geometry का, जो खासकर रोम्बस एंड परपेंडिकुलर बाइसेक्टर में जो होता है ना, ये आपको कभी परेशानी नहीं देगा और आने वाले टाइम में आपको बहुत ईजी लगेगा ये सब चीज, ठीक है। तो कंडीशन क्या बोला है, इफ, इफ आया क्योंकि आपको पता होना चाहिए कंडीशन। हम लोग बोलते हैं ना कि आ, देख मैं तेरा ये काम करूंगा लेकिन मेरी एक शर्त है, मेरी एक कंडीशन है। तो हम लोग क्या रखते हैं कंडीशन। तो हम लोग क्या बोलते हैं, अगर तूने मेरा ये काम किया, अगर, तो अगर को इंग्लिश में बोला जाता है इफ। तो इसके लिए हर एक कंडीशनल स्टेटमेंट में हमेशा याद रखना कि इफ जरूर रहेगा। अगर वो इफ नहीं रहेगा तो वो स्टेटमेंट कंडीशनल स्टेटमेंट नहीं हो सकता। ये चीज आपको ध्यान रखना। आप कंप्यूटर लैंग्वेज में भी पढ़ते हो, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग्स में पढ़ते हो, इफ एल्स, ठीक है ना, कोडिंग हम करते हैं, इफ एल्स कमांड देते हैं, ठीक है। वो सब चीज़ आपको जब हम लोग शायद कोडिंग जब चालू करें, मे भी चालू हो सकता है, ठीक है, आने वाले टाइम में, तो डेफिनेटली प्रोवाइड करेंगे। लेकिन अभी जो चीज़ें हैं वो समझ लो मैथमेटिक्स के हिसाब से। कंडीशनल स्टेटमेंट क्या बोलता है, इफ। तो इफ क्या है यहाँ पे, if a quadrilateral, if a quadrilateral, पहले मैं लिख लेता हूँ यहाँ पे, if a quadrilateral, if a quadrilateral is a rhombus, क्या बोल रहा हूं, if a quadrilateral is rhombus then, then if a quadrilateral is rhombus then its diagonal, then its diagonals are perpendicular are perpendicular bisector of each other, bisector of each other. देखो अभी ये मैंने डेफिनेशन लिखा, अब इसको समझ लो पहले कि हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट क्या बोलता है कि अगर एक क्वाड्रिलेटरल रोम्बस है, क्वाड्रिलेटरल आपको पता है क्वाड्रिलेटरल बहुत सारे टाइप के हो सकते हैं, स्क्वायर भी एक क्वाड्रिलेटरल है, रेक्टेंगल भी एक क्वाड्रिलेटरल है, ट्रेपेजियम भी एक क्वाड्रिलेटरल है, आपका रोम्बस भी एक क्वाड्रिलेटरल है। There are so many things, parallelogram is also a quadrilateral. तो there are so many things that comes under the parallel, that comes under the quadrilateral. तो उसी में का एक टाइप है रोम्बस। तो रोम्बस यहाँ पे क्या बोला है कि अगर एक क्वाड्रिलेटरल रोम्बस है तो उसके जो परपेंडिकुलर, उसके जो डायगोनल्स रहेंगे वो क्या रहेंगे, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर रहेंगे एक दूसरे के। अब इसका डायग्राम से एक्सप्लेनेशन दूंगा, लेकिन इसका कन्वर्स पहले भी लिख देता हूं। ये हो गया कंडीशनल स्टेटमेंट। अब आएगा इसी का, इसी का आएगा कन्वर्स वाला स्टेटमेंट, कन्वर्स स्टेटमेंट। तो कन्वर्स स्टेटमेंट क्या हो सकता है, देखो यहाँ पे कन्वर्स स्टेटमेंट क्या हो सकता है कि अगर क्वाड्रिलेटरल रोम्बस है तो उसके डायगोनल्स परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होंगे एक दूसरे के। तो इसका उल्टा कैसे लिखोगे, कन्वर्स का मतलब क्या होता है, कंडीशनल स्टेटमेंट मतलब एक कंडीशन दिया हुआ है और कन्वर्स का मतलब होता है वो कंडीशन को घुमा के लिखना, उल्टा करना, ठीक है। जैसे कि मैं मेरे भाई को बोलूंगा, रोहन जो मेरा भाई है उसको मैं बोलूंगा कि मैं तेरा भाई हूं, तो वो भी बोल सकता है ना वहां से, अरे तू मेरा भाई है। <laughs> समझ में आ रहा है? तो इसको बोलते हैं कंडीशन एक दूसरे के खिलाफ घुमा के यूज करना, लेकिन उसका मीनिंग चेंज नहीं होना चाहिए। और हमें यह जज करना है लास्ट में कि वो जो कन्वर्स आया वो ट्रू है कि फॉल्स है, वो भी जज करना है। तो हम आपको बताएंगे, तो आप बस बने रहो, देखो अच्छे से। तो कन्वर्स स्टेटमेंट की अगर बात करें तो हम लोग कैसा लिख सकते हैं, if if the diagonals, if the diagonals of, if the diagonals are, if the diagonals are perpendicular bisector of each other, of each other, then the quadrilateral, then the quadrilateral is rhombus. अब मैंने इसका उल्टा लिख दिया। पहले हमें पूछा था कि अगर रोम्बस क्वाड्रिलेटरल जो है रोम्बस है तो उसके डायगोनल्स परपेंडिकुलर बाइसेक्टर रहेंगे एक दूसरे के, और यहाँ पे मैंने कन्वर्स में इसका उल्टा लिख दिया कि अगर वो डायगोनल्स परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है एक दूसरे के तो वो चीज क्या रहेगा, रोम्बस रहेगा। अब आपने ये इतना सारा थियोरेटिकल चीज पढ़ लिया, अब आते हैं रियल पॉइंट पे कि यार डायग्राम से कैसे समझेगा। तो डायग्राम देखो, कोई भी रोम्बस कैसा दिखता है, काइट जैसा, आपको पता ही होगा, ठीक है। ये होता है रोम्बस, और इसके अंदर क्या होते हैं, ऐसा दो डायगोनल्स होते हैं इस प्रकार से, इसको बोलते हैं रोम्बस। ये क्या है, मैथमेटिक्स के हिसाब से इसको बोलते हैं रोम्बस। तो पहला स्टेटमेंट जो है कंडीशनल स्टेटमेंट, वो क्या बोलता है कि अगर क्वाड्रिलेटरल रोम्बस है तो उसके डायगोनल्स परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है। तो अगर ये जो क्वाड्रिलेटरल ये रोम्बस है ना, ये तो आपको जो बनाया मैंने वो रोम्बस है, तो अगर ये रोम्बस है तो उसके जो डायगोनल है, डायगोनल मतलब क्या होता है, अंदर के लाइंस, तो ये क्या है, एक दूसरे को परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। तो क्या ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है? बिल्कुल है। देखो यार 90 डिग्री बन रहा है, हर जगह 90 डिग्री बन रहा है, यहाँ पे भी 90 डिग्री, यहाँ पे भी 90 डिग्री, यानी कि जो हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट है वो ट्रू है। हमारा जो कंडीशनल स्टेटमेंट है वो क्या है, ट्रू है। और ये चीज हमें क्या बता रहा है कि हमारा अगर कोई भी क्वाड्रिलेटरल रोम्बस रहेगा तो उसके अंदर के जो डायगोनल्स रहेंगे वो एक दूसरे को परपेंडिकुलर बाइसेक्टर करेंगे। ये हो गया हमारा पहला कंडीशन स्टेटमेंट सेटिस्फाई, यानी ट्रू।
अब उसका उल्टा जो था कन्वर्स, ये ट्रू है कि नहीं वो कैसे जानोगे? तो इसमें बोला है कि अगर डायगोनल्स परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, मतलब अगर ये इसका डायगोनल है, ये क्या है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, दिख रहा है ना, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है तभी तो 90 डिग्री बन रहा है। मतलब अगर ये पहले से ही है तो जो क्वाड्रिलेटरल बन रहा है वो एक रोम्बस रहेगा। तो ये भी कंडीशन सही है कि अगर कोई भी अंदर के डायगोनल्स क्या होंगे, एक दूसरे को परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होंगे, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि वो जो चीज बन रहा है, वो जो क्वाड्रिलेटरल बन रहा है वो एक रोम्बस है। तो है ना ये रोम्बस, तो ये हमारा जो कन्वर्स है वो भी ट्रू है, यानी कि दोनों के दोनों हमारे ट्रू है। तो कंडीशनल स्टेटमेंट भी ट्रू है, कन्वर्स स्टेटमेंट भी ट्रू है। ये हो गया हमारा पहला एग्जाम्पल। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा कि कंडीशनल स्टेटमेंट क्या होता है। कोई भी हो सकता है, जरूरी नहीं है कि यही क्वेश्चन, अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। ये है तो ये है, ऐसा अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। अभी एक और एग्जाम्पल बताऊंगा आप लोग को। तो उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। इसको आप नोट डाउन कर सकते हो, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो अगर आपको लेना रहेगा तो, ठीक है। तो ये हो गया पहला एग्जांपल। अब सेकंड एग्जांपल देख लेते हैं, फिर आपको समझ में आ जाएगा और अच्छी तरीके से, ठीक है। इसको रफ कर लेता हूं मैं और देखते हैं सेकंड कंडीशनल स्टेटमेंट और उसका उल्टा यानी कि कन्वर्स स्टेटमेंट। ओके, हेडिंग डाल देते हैं सेकंड। सेकंड वन, पहला हम लोग लिखेंगे उसका conditional statement, conditional statement. Okay, तो देखते हैं कंडीशनल स्टेटमेंट क्या होता है, ठीक है। तो यहां पे एक कंडीशनल स्टेटमेंट दिया है कि if a number is a prime number, क्या बोल रहा है कि if a number is prime number, यहां पे बोल दिया if a number is prime number then, if आएगा तो देन भी आएगा, तो if a number is prime number then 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 हम लोग क्या बोल सकते हैं, then it is even और odd, then the number is, then the number is even और ऑड, यानी कि इवन भी हो सकता है ऑड भी हो सकता है। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर कोई भी नंबर एक प्राइम नंबर होता है तो वो जो नंबर है वो या तो इवन रहेंगे या तो ऑड रहेंगे। ये हो गया कंडीशनल स्टेटमेंट। अब इसका उल्टा हम लोग लिखने की कोशिश करेंगे, उल्टा यानी कि कन्वर्स स्टेटमेंट। तो कन्वर्स स्टेटमेंट कैसे लिखेंगे हम लोग, कन्वर्स स्टेटमेंट। तो कन्वर्स स्टेटमेंट कैसे आएगा, इसका उल्टा कैसे लिखोगे, if the number is even और ऑड, मतलब पहले ये लिखेंगे लास्ट वाला लाइन, यानी कि if the number is even और ऑड, यानी कि जो नंबर है वो या तो इवन है या तो ऑड रहेगा, तब वो नंबर्स क्या रहेंगे, then then the number is prime number. यानी कि पहले बोला था कि पहले अगर कोई नंबर प्राइम नंबर है तो वो इवन और ऑड हो सकता है, और अब मैं कन्वर्स में बोल रहा हूं कि अगर कोई नंबर इवन और ऑड है तब वो नंबर क्या होगा, प्राइम नंबर होगा। हम दोनों में से कौन सा कंडीशन सही है कौन सा गलत है इसको भी चेकआउट कर लेते हैं। तो समझ लो पहला कंडीशन है कंडीशनल स्टेटमेंट कि अगर नंबर प्राइम नंबर है तो पहली बात तो पता होना चाहिए आपको प्राइम नंबर मतलब क्या होता है। तो we know that कि प्राइम नंबर ऐसे नंबर्स होते हैं जो सिर्फ खुद के टेबल में ही आते हैं और कोई उसको डिवाइड नहीं कर सकता। जैसे कि आपको पता ही है सबसे पहले प्राइम नंबर 2 3 Five, seven, eleven, thirteen, seventeen, nineteen, twenty three, इस प्रकार के जो नंबर्स होते हैं, डॉट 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 बहुत सारे आएंगे यार, ऐसे तो बहुत सारे हैं, खत्म भी नहीं होगा, पर इतना ही एग्जाम्पल के तौर पे इतना ठीक है कि यार इतने सारे नंबर जो है ये सिर्फ और सिर्फ खुद के टेबल में आएंगे, ऐसे कौन सा भी नंबर नहीं है जो किसी और के टेबल में आते होंगे, इसे खुद के खुद के टेबल में आएंगे, करेक्ट है, वन के टेबल में आएंगे और खुद के टेबल में आएंगे, तो इसको बोलते हैं प्राइम नंबर्स। अब हमारा पहला कंडीशन बोलता है कि अगर नंबर प्राइम नंबर होगा तो या तो इवन होगा या तो ऑड नंबर होगा, तो ये सब प्राइम नंबर्स है, तो चलो देखते हैं इवन है और ऑड भी है क्या, तो ये इवन है, ये ऑड है, ये ऑड है, odd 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 odd, यानी इवन भी आ रहा है ऑड भी आ रहा है, यानी कि जो पहला कंडीशनल स्टेटमेंट है ये सेटिस्फाई करता है और ये ट्रू है। ये क्या है दोस्तों, ये एक ट्रू सेंटेंस है, कंडीशनल स्टेटमेंट हमारा ट्रू है, लेकिन ये कन्वर्स जो है वो देखते हैं क्या है। तो अगर नंबर इवन और ऑड है, अगर कोई भी नंबर इवन और ऑड है, चलो इवन और ऑड नंबर लिख देते हैं, two three four five six seven eight nine, ठीक है ना, नाइन टेन, ये सब क्या है, इवन ऑड नंबर मिक्स कर दिया, ये इवन है ऑड है, ये इवन है ऑड है, ये इवन है ऑड है, इवन है ऑड है, इवन है, तो हमने मिक्स करके इवन और ऑड लिख दिया। तो इसमें बोला है कि अगर नंबर इवन और ऑड रहेंगे तो वो नंबर क्या रहेगा, प्राइम नंबर। तो क्या दोस्तों मुझे बताओ कि ये जो नंबर है ये सबके सब प्राइम नंबर है क्या? नहीं, इसमें से सिर्फ ये वाला प्राइम नंबर है, ये वाला प्राइम नंबर है, ये है, ये है, बस इतने ही प्राइम नंबर है, बाकी जो नंबर है वो प्राइम नंबर नहीं है। इसका मतलब हमारा जो कन्वर्स का स्टेटमेंट है कि जितने भी इवन और ऑड नंबर रहेंगे वो सब प्राइम नंबर रहेंगे, ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं करता है। इसके लिए ये स्टेटमेंट क्या है हमारा, फॉल्स है। ये जो स्टेटमेंट है वो हमारा फॉल्स स्टेटमेंट है। हमारा सेकंड जो कन्वर्स है यानी उल्टा जो स्टेटमेंट है वो फॉल्स आएगा। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। तो यही थे दोस्तों हमारे टोटल आज के दो एग्जाम्पल जिसमें हमने आपको कंडीशन भी बता दिए कि क्या हो सकता है और उसका उल्टा यानी कन्वर्स क्या हो सकता है और क्या वो सेटिस्फाई कर रहे हैं, क्या वो ट्रू है कि फॉल्स है, ये भी हमने आपको बता दिया। तो इस हिसाब से क्वेश्चंस आपको फ्रेम करेंगे एग्जाम में, एक कंडीशन लिखा रहेगा आपको और आपको पूछेगा कि बताओ कि ये ट्रू है कि फॉल्स है और इसका उल्टा भी आपको लिख के दिखाना है, यानी कंडीशन स्टेटमेंट दिया रहेगा और उसका उल्टा कन्वर्स स्टेटमेंट आपको लिख के दिखाना रहेगा, ऐसा भी कुछ पूछ सकता है एग्जाम में। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं कि ये देखने के बाद आप जरूर से अपने एग्जाम में जो भी आंसर जो भी क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे आप आराम से उसका जवाब दे सकते हो। ठीक है, तो बस आज के लिए इतना ही, ये वीडियो इतना ही था। आगे आने वाले लेक्चर नंबर टेन में आपको इसके ऊपर जो भी प्रैक्टिस सेट रहेंगे वो भी हम सॉल्व करा देंगे, तो डेफिनेटली आपको अच्छा लगेगा। ठीक है, क्लियर है? तो बस आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर से कर देना यार, अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को फटाफट से शेयर करो, बताओ यार किस प्रकार हम लोग आपके लिए वीडियोस बनाते हैं रेगुलर बेसिस पे, तो प्लीज शेयर करो ज्यादा से ज्यादा। एंड साथ ही में अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में एक बेल आइकन होता है दोस्तों उसको प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कोई भी वीडियोस को अगर अपलोड करेंगे तो आप लोग को तुरंत नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.